तो हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। जिन लोगों ने RRC Group D का एग्जाम दिया है उन लोगों का एग्जाम हो चुका है और वो लोग ये सोच रहे होंगे कि cut off कितना जाने वाला है। तो आज cut off के ऊपर पूरा हम बात करने वाले हैं, एकदम सटीक विश्लेषण किए हैं, बहुत सी जगह पर जाकर के पूरा नंबर प्राप्त किए हैं, उसके बाद में हम आपके लिए ये सटीक विश्लेषण के बाद में cut off लेकर के आए हैं। जनरल, ईडब्ल्यूएस, ओबीसी, एससी, एसटी सबका cut off बताएंगे और किस जोन का कितना cut off जाने वाला है वो भी बताएंगे, वैकेंसी कितनी थी उस जोन में, कितनी अटेंडेंस रही है, कितने लोगों ने एग्जाम दिया है और क्या लेवल था एग्जाम का, उसके आधार पर cut off यहाँ पर डिसाइड होगा। और अगर आपके इस cut off के अंदर मात्र इतने नंबर आ रहे हैं तो फिजिकल शुरू कर दीजिए, क्योंकि इतना आसान नहीं है फिजिकल। आपको पता है ग्रुप डी के एग्जाम में 35 किलो वजन लेकर के 100 मीटर आपको दौड़ना होता है, उसके बाद में 1 किलोमीटर की दौड़ आपको पूरी करनी होती है, तो आसान फिजिकल बिल्कुल भी नहीं कह सकते हैं। फिर मेडिकल भी है, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो चलिए पहले हम रिटर्न का cut off बताते हैं कि कितना cut off जाने वाला है। Phase 1 की हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। Phase 1 में 3 एग्जाम हुए थे, यानी rrb secunderabad का एग्जाम हुआ था, rrc mumbai का एग्जाम हुआ था और rrc hajipur का एग्जाम हुआ था। तो आइए देखते हैं कितने कितने लोगों ने एग्जाम दिया, कितने गुना विद्यार्थी आगे जाएंगे और क्या cut off रहने वाला है। आइए देखते हैं। तो अगर हम सबसे पहले बात करें rrc secunderabad की, तो बहुत ही फेमस जोन है। यहाँ पर 9,328 वैकेंसी थी और इनके 3 गुना लोगों को यहाँ पर बुलाया जाएगा जो है आपका फिजिकल के लिए। तो फिजिकल के लिए जहाँ तक उम्मीद है कि 27,984 लोगों को यहाँ पर फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा, क्योंकि 3 गुना लोगों को यहाँ पर बुलाना है तो इतने जो है विद्यार्थी यहाँ पर बुलाए जाएंगे। आइए cut off देख लेते हैं कि कितना cut off जाने वाला है rrc secunderabad का। तो पहले जनरल की cut off की अगर हम बात करें तो 60 से 62 नंबर अगर आपके आ रहे हैं जनरल में तो आप बिल्कुल सेफ जोन में हैं, आप फिजिकल शुरू कर दीजिए। वहीं अगर ओबीसी की बात करते हैं तो 58 से 60 नंबर अगर आपके ओबीसी में आ रहे हैं तो आप बिल्कुल सेफ जोन में हैं। उसके बाद अगर हम बात करें ईडब्ल्यूएस की, तो ईडब्ल्यूएस अगर सत्तावन अट्ठावन नंबर अगर आपके ईडब्ल्यूएस के आ रहे हैं, ईडब्ल्यूएस ओबीसी लगभग बराबर रहेगा, तो आप फिजिकल बिल्कुल कर सकते हैं। उसके बाद अगर हम बात करें एससी की, तो 55 से 57 नंबर अगर आपके एससी में आ रहे हैं तो आप बिल्कुल सेफ जोन में हैं। और वहीं अगर हम बात करते हैं एसटी की, तो 50 से 53 नंबर अगर आपके एससी rrb secunderabad में आ रहे हैं तो आपको अपनी फिजिकल की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि जैसे ही रिजल्ट आएगा उसके तुरंत बाद जो है यहाँ पर आपको फिजिकल के लिए लगभग मुश्किल से 1 महीने का समय देंगे, फिर फिजिकल के लिए बुला लेंगे। अटेंडेंस क्या रही थी, पेपर का लेवल क्या रहा था, वो हम लास्ट में आपको बताने वाले हैं। और क्या यहाँ पर और जो कारण हो सकते हैं कि इसकी cut off इतना कम जाने की, क्योंकि आपको पता है rrb एनटीपीसी का एग्जाम हो चुका है, तो एनटीपीसी का भी रिजल्ट जो है rrc group D से पहले जारी कर देंगे, तो बहुत सारा अंतर भी यहाँ पर आने वाला है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले जोन की बात करते हैं। अगला जोन है आपका rrc mumbai, जहां पर वैकेंसी थी 10,734 वैकेंसी थी। अगर इनका 3 गुना की अगर हम बात करते हैं तो लगभग आपके 32,202 लोगों को, 32,202 लोगों को यहां पर फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा। तो चलिए देख लेते हैं कि क्या cut off जाने वाला है rrc mumbai का। तो देखिए अगर हम जनरल की बात करते हैं तो जनरल का वही सेम रहेगा, 60 से 62 नंबर अगर आप क्या रहे हैं जनरल में माइनस मार्किंग काटने के बाद में, तो आप सेफ जोन में हैं। वहीं अगर ओबीसी की बात करते हैं तो 55 से 60 नंबर अगर आपके ओबीसी में आ रहे हैं तो बिल्कुल सेफ जोन में हैं। वहीं अगर हम बात करें ईडब्ल्यूएस की तो तिरपन से पचपन नंबर ईडब्ल्यूएस वाले सेफ जोन में हैं। वहीं एससी की बात करते हैं तो बावन से पचपन नंबर अगर आपके एससी में आ रहे हैं तो आप सेफ जोन में हैं। और अगर वहीं पर बात करें एसटी की तो अड़तालीस से पचास नंबर अगर आपके एसटी में आ रहे हैं आरआरसी मुंबई से तो बिल्कुल आपको फिजिकल की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले जोन की बात करते हैं। अगला जोन है आरआरसी हाजीपुर। ये भी बहुत फेमस जोन है। यहाँ पर cut off थोड़ा हाई जाएगी क्योंकि वैकेंसी है पैंतीस सौ, मतलब तीन हज़ार पाँच सौ सड़सठ मात्र वैकेंसी यहाँ पर है। तो कितनी cut off जाएगी पहले देख लेते हैं कितने लोगों को बुलाया जाएगा यहाँ पर फिजिकल के लिए। तो अगर इसका तीन गुना करते हैं तो लगभग दस हज़ार छः सौ नवासी, दस हज़ार छः सौ नवासी लोगों को यहाँ पर बुलाया जाएगा फिजिकल के लिए। तो चलिए cut off देख लेते हैं फिजिकल के लिए क्या cut off जाने वाला है। जनरल की बात करें तो जनरल का जाएगा बासठ से पैंसठ नंबर यहाँ पर जनरल का cut off जाने वाला है। वहीं अगर बात करते हैं ओबीसी की तो साठ से बासठ नंबर ओबीसी का cut off जाएगा। वहीं अगर हम बात करते हैं ईडब्ल्यूएस अट्ठावन से साठ, एससी पचपन से अट्ठावन और अगर हम एसटी की बात करते हैं तो पचास से बावन नंबर एसटी का cut off जाने वाला है। ये Phase 1 के तीन जोन थे, इनका cut off इतना ही जाएगा। और क्या-क्या रीजन हो सकते हैं तो आइए उनके बारे में बात कर लेते हैं। तो देखिए अगर हम रीजन की बात करें तो आपको पता है एनटीपीसी का जो रिजल्ट है वो भी बहुत जल्द यहाँ पर घोषित हो जाएगा। तो जो एनटीपीसी वाले बच्चे होंगे वो यहाँ पर निकल जाएंगे क्योंकि वो टैलेंटेड लोग ही हैं, तभी तो एनटीपीसी क्वालिफाई करेंगे। तो इससे भी आपके cut off पर असर पड़ने वाला है। ठीक है, अटेंडेंस की बात करते हैं तो लगभग पचास से पचपन परसेंट लोग ही यहाँ पर एग्जाम देने गए थे। अटेंडेंस बहुत कम रही थी Phase 1 में, इस वजह से इस cut off में भी लगभग आप अगर एक से दो नंबर कम नंबर भी अगर आपके आ रहे हैं तो भी आप यहाँ पर सेफ जोन में हैं। यानी कि अगर जनरल वाले साठ नंबर पर है तो भी आप सेफ जोन में हैं, आपको तैयारी शुरू कर देनी चाहिए क्योंकि अटेंडेंस बहुत कम थी और लेवल भी थोड़ा हाई था पिछली बार की अपेक्षा। तो ये सारे फैक्ट बन सकते हैं, इनके आधार पर हम कह सकते हैं कि इतना ही cut off आपका जाने वाला है। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए। इसके बाद में हम लेकर के आने वाले हैं Phase 2 का क्या cut off जाएगा, Phase 3 का क्या cut off जाएगा। उसके बाद में जब सारे फेज कंप्लीट हो जाएंगे फिर हम एक वीडियो लेकर के आएंगे जिसमें सारे फेज के आधार पर हम आपको बता देंगे कि कितना फाइनल cut off जाने वाला है। ठीक है, तो अभी वीडियो को लाइक कर दीजिए और अन्य एग्जाम की तैयारी के लिए हमारी वीडियो के वीडियो प्लेलिस्ट में जाकर के देखिए, सारे एग्जाम के लिए बेहतरीन वीडियो कंटेंट, बेहतरीन सब्जेक्ट आपको देखने को मिलने वाले हैं। तो जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।